क्या आप भी youtube channel खोलना चाहते हैं और youtube channel खोल के आप ढेरों ऑनलाइन इनकम करना चाहते हैं तो इस video को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए। इस video में मैंने अपनी youtube journey के बारे में बताया है, अपना experience share किया है, पहले दिन के youtube channel खोलने से लेके ये जो मेरी पेमेंट आई है और कितनी आई है और जो है कैसे कैसे आप ये कर सकते हैं, पूरी डिटेल में मैं अपनी एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगा, जिससे कि अगर आप youtube channel खोलने का सोच रहे हैं या फिर आप youtube channel आपने खोला है तो आपको ये पता चल जाएगा कि हाँ कैसे कैसे कितना टाइम लगता है और किस डेट को कैसा होता है, पूरी डिटेल में जानकारी बताऊंगा। इसलिए इस video को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए। ये video आपके लिए बहुत ही काम में आने वाली है, बहुत ही इंफॉर्मेशन वाली video है, इसलिए इसको स्किप मत कीजिएगा शुरू से लेकर। तो अगर आपने ये video देख लिया तो youtube में आपको दावे के साथ कह सकता हूँ आपको कहीं और कोई video देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और हर एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा, कोई भी इन्फॉर्मेशन मैं बाकी नहीं छोड़ूंगा। तो देखो, सबसे पहले आपको जो है youtube से अर्निंग करने के लिए आपको जो है पहले एक जो है youtube channel create करना पड़ता है, जो कि आप अपने mobile फ़ोन से ईजिली कर सकते हो। तो मैंने भी अपने mobile फ़ोन से youtube channel create किया था 8 महीने पहले, ठीक है। और जब मैंने 8 महीने पहले जब youtube channel create किया था तो उसके बाद यकीन मानो मेरे 1 से 2 महीने तक व्यूज़ जो आ रहे थे, कोई 2, 3, 5, 6, किसी ने 10 देख लिया, हाईएस्ट 14 या 15 कोई देखता तो उससे ज़्यादा नहीं देखता था। लेकिन फिर भी मैं जो है बहुत सारे जो है मोटिवेशन वीडियोस देखता था कि नहीं चलो भाई करते हैं करते, तो मैं काम करता गया करता गया। तो फिर जो है दूसरे महीने ख़त्म होने के तीसरे महीने से थोड़ी थोड़ी व्यूज़ जो बढ़ने शुरू हुए। तो ऐसे करते करते मैं फिर लगातार जो है मैं काम करते गया और करते करते जो है आप मुझे जो है 8 महीने करीब करीब लग गए कि मुझे जो है आपको मैं बता दूं, अगर आप youtube channel खोलते हो तो उसमें एक जो है थ्रेशोल्ड कंप्लीट करना पड़ता है, यानी एक क्राइटेरिया होता है, एक टारगेट होता है, यानी 1000 subscriber का और 4000 घंटे पूरे करने का आपकी वीडियोस पे। तो 1000 subscriber और 4000 घंटे पूरे करने में मुझे बिल्कुल जो है टोटल के टोटल जो है 8 महीने लगे। मुझे पता है ये बहुत ज़्यादा समय है, क्योंकि देखो अगर आप जो है टेक्नोलॉजी रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन रिलेटेड वीडियोस बनाओगे तो उसमें व्यूज़ बहुत कम आते हैं, ग्रोथ ज़्यादा होती है। अगर आप कॉमेडी, वाइन्स, गाने वाने ऐसा सब जो प्रैंक इस सब की वीडियोस बनाते हो तो आपका जो है ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे 2 से 3 महीने लगते हैं ये सब कंप्लीट होने में। लेकिन उसमें अर्निंग भी आपकी कम होती है, क्योंकि इसमें एड्स के जो रेवेन्यू आते हैं वो भी इसमें कम होते हैं। लेकिन आप जो है अगर आप जो है टेक्नोलॉजी रिलेटेड या इलेक्ट्रॉनिक आइटम रिलेटेड कोई भी आप वीडियोस या चैनल बनाते हो तो उसमें जो है आपकी जो अर्निंग ज़्यादा होती है, क्योंकि उसमें जो है एड्स जो आते हैं उसमें भर भर के एड्स आते हैं और महंगे एड्स भी उसमें आते हैं। तो मुझे जो है 1000 subscriber और जो है 4000 घंटे पूरे में टोटल 8 महीने लगे। अब 8 महीने होने के बाद फिर मेरा चैनल चला गया under review में। पहले क्या था, under review जाने में के बाद जो है 1 महीने 2 महीने टाइम लगता था, क्योंकि उस टाइम में पॉलिसीज चेंज हो रही थी। आपको जो भी अगर आप चैनल क्रिएट करते हो और आपका जो है टारगेट कंप्लीट हो जाता है तो under review में ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 3 दिन रहता है। तो मेरे साथ भी ऐसा हुआ, मेरा under review में चैनल सिर्फ 3 दिन रहा और 3 दिन के बाद ही मेरा जो है मोनेटाइजेशन जो है एनेबल हो गया और मेरे जो वीडियोज़ में जो है एडवर्टीजमेंट आना शुरू हो गए। अब शुरू जो हो गया मैं आपको बता दूं वो भी आपका जो है अप्रूव हो जाएगा। अप्रूव होने के बाद ही 3 दिन के अंदर ही सब आपका हो जाएगा। जैसे आप under review में वही चैनल का जो है वो लोग जो है आगे बढ़ाएंगे जिसका ओरिजिनल कंटेंट होगा, यानी कि मैं कोई भी क्लिप यहाँ वहाँ से उठा रहा हूँ और जो है पूरी क्लिप की क्लिप ऐड करके बस अपनी वॉइस ओवर दे रहा हूँ, तो वो भी चैनल वो लोग मोनेटाइज नहीं करेंगे, वो सेकंड रिव्यू में डाल देंगे। या फिर आपने कहीं से वीडियो जोड़ के स्लाइड शो बना दिया है तो वो भी नीचे लगेगा। यानी आपका ओरिजिनल कंटेंट होना चाहिए, आपका फेस या फिर वॉइस दोनों में से कोई एक चीज़ होना चाहिए, दोनों है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। ये अंदर का जो है क्राइटेरिया है और अंदर का ये रूल है, ये अगर आप ये फॉलो करेंगे तो आपका 100% चैनल जो है मोनेटाइज होगा। ऐसे बहुत सारे आप देखोगे कि मोनेटाइज नहीं हो रहा है, बहुत सारे का चैनल जो है रिजेक्ट हो जाता है। तो ये आप अंदर ये चीज़ मान के चलोगे, गाइडलाइंस ठीक से फॉलो करोगे तो आपकी मेहनत आपकी बेकार नहीं जाएगी। तो मैंने भी ये गलती किया था जिसकी वजह से मेरे साथ ऐसा हो गया था। मेरा एक चैनल था जो मोनेटाइज नहीं हुआ था 3-4 महीने मेहनत करने के बाद भी। तो फिर मैंने नया चैनल क्रिएट किया, उसके बाद से मैंने हर स्टेप मैंने फॉलो किया। तो मेरा मुझे है 3 दिन लगा, 3 दिन के बाद से जो मेरे ऐड आने शुरू हो गए। अब ऐड आने शुरू हो जाएंगे तो आपकी जो इनकम आना शुरू हो जाएगी। और जैसे ही आपके $10 होंगे तो आपके जो एड्रेस है, आप जो एडसेंस का अकाउंट बनाओगे वहाँ पे एड्रेस में एक पिन जाएगा, उस पिन में पिन जो मिलेगा 4 डिजिट का पिन होता है, वो पिन आपको फिर एडसेंस अकाउंट खोल के वहाँ पे वो 4 डिजिट का पिन, 4 डिजिट का या 5 डिजिट का जो भी पिन होगा वो आपको देना पड़ता है, ओके करना पड़ता है, उससे आपका एड्रेस वेरीफाई हो जाता है। यानी $10 आने के बाद आपका एड्रेस वेरीफाई होगा। और ये होने में मेरे कम से कम 15 दिन लगे। जब कंप्लीट हो गया मेरा $10, उसके बाद 15 दिन के अंदर मेरे पास जो है पिन आ गया और पिन जैसे ही मैंने एंटर किया मेरा एड्रेस वेरीफाई हो गया। अब एड्रेस वेरीफाई होने के बाद फिर मेरे जो है इनकम होता रहा होता रहा। उसके बाद जो है आपके जो है पूरी इनकम लेने के लिए आपको जो है $100 लगते हैं, तभी आप जो है पैसा अपने बैंक अकाउंट में आप जो है मंगा सकते हैं। तो फिर मेरे जो $100 जब से मेरा मोनेटाइजेशन स्टार्ट हुआ तब से लेके अभी जो मेरी पेमेंट आई है उसको कंप्लीट करने में मेरे जो है 40 दिन लगे। जी हाँ दोस्तों, 30 महीने यानी 30 दिन का एक महीना होता है, तो नियर अबाउट मुझे एक महीना और 10 दिन आप बोल सकते हो, यानी 40 दिन मुझे लगे $100 मेरे कंप्लीट करने में इस चैनल पे, जिस चैनल में आप ये वीडियो देख रहे हो। और आपको सबसे अंदर की बात मैं बता दूं कि जो भी हमारी अर्निंग होती है वो youtube के डैशबोर्ड से जो है वो 12 तारीख को, यानी 12 तारीख को ऐड होती है आपके एडसेंस के अकाउंट में, और 21 तारीख को वो लोग पैसे वहाँ से रिलीज़ कर देते हैं और जो है 4 से 5 दिन के बाद आपके अकाउंट में चली जाती है। अब आपको इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम आएगी जो मुझे आएगी, जब अपने बैंक के साथ लिंक करोगे ना तो वहाँ पे जब आप देखोगे तो वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन रहेंगे, तो देखिए घबराना मत, आपको मेन मेन जो है जो जो चीज़ें भरनी है मैं आपको बता दे रहा हूँ, बस वही चीज़ भरना, आपको कोई परेशानी नहीं होगा। सबसे पहले आपको अपना नाम आएगा, नाम भर देना। नाम भरने के बाद आपका अकाउंट नंबर बोला जाएगा, तो 2 बार आपको अकाउंट नंबर देना है। उसके बाद IFSC code है वो देना पड़ेगा, और उसके बाद स्विफ्ट कोड आप अपने बैंक का दीजिएगा। इसके लिए आपको अपने बैंक में जाने के लिए मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने बैंक में जाइए, बैंक में जाके बोलिए कि मुझे जो है मेरा बैंक जो अकाउंट इस बैंक में है और मुझे इस बैंक का स्विफ्ट कोड चाहिए, तो वो आपको जो है स्विफ्ट कोड देंगे। अगर उस बैंक का अपना स्विफ्ट कोड नहीं होगा तो उस जोनल का जो हेड बैंक होगा तो उसका वो स्विफ्ट कोड आपको देंगे। तो बस वही स्विफ्ट कोड आपके अकाउंट जो एडसेंस के अकाउंट एप्लीकेशन खोलोगे वहाँ पे आपको स्विफ्ट कोड दे देना है और बस ओके कर देना है। बस ये तीन ही चीज़, चार चीज़ भरनी है। अपना नाम, आपका अकाउंट नंबर 2 बार भरना पड़ेगा, ठीक है आपका, फिर उसके बाद IFSC code भरना पड़ेगा और स्विफ्ट कोड भरना पड़ेगा। बस 4-5 चीज़ें हैं, इसके अलावा और कुछ भरने की जरूरत नहीं है।
उसके बाद आप सेव कर दीजिए। अब सेव करने के बाद 21 तारीख को आपके पास एक मेल आएगा कि आपका जो है पैसा हमने जो है रिलीज़ कर दिया है, आप 5 दिन के अंदर आपके बैंक में आ जाएगा। अगर आप 5 दिन के अंदर में अगर आपके बैंक में नहीं आता, पहले ये जो रूल था कि जो है वो लोग पैसे होल्ड कर देते थे, आपको अकाउंट आपको बैंक में जाना पड़ता था, वहाँ पे जो है फेमा को कोई फॉर्म होता था, फॉर्म फिलअप करना पड़ता था, उसके बाद पैसे रिलीज होता था। लेकिन अभी ऐसा कुछ नहीं है। आपके अगर पहले अर्निंग देखो, पहले अर्निंग आएगी जो है 14, 15, 16 हज़ार या 20 हज़ार के आसपास ही आएगी। तो अगर उतनी इनकम आती है, पहली इनकम आती है, तो उसमें आप घबराने की कोई जरूरत नहीं, वो डायरेक्ट आपके बैंक में ट्रांसफर हो जाएगा। या फिर अगर बैंक को कुछ डाउट होता है तो आपको फ़ोन करेंगे, फ़ोन करके आपको बैंक में बुलाएंगे और बुलाने के बाद आपसे पूछताछ करेंगे, पूछेंगे पैसा कहाँ से आ रहा है, नहीं आ रहा है, वो आपको बता देंगे। और ये बताऊँ, जब आप बैंक में जाओगे ना तो वहाँ के क्लर्क या भी जो बैठे रहते हैं उनसे पूछोगे स्विफ्ट कोड क्या है, तो वो लोग बोलेंगे भाई हमको तो पता नहीं है, आप दूसरे बैंक में जाइए। मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, बैंक में जाके मैंने बोला कि भाई मुझे इस बैंक का स्विफ्ट कोड चाहिए, तो बोलते हैं स्विफ्ट कोड क्या होता है, तो बताओ। पढ़ाई करके वो लोगों ने बैंक में नौकरी ले लिया है, लेकिन वो लोगों को स्विफ्ट कोड नहीं पता है, पता नहीं कैसे वो लोग नौकरी कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो मैंने बोला कि भाई फॉरेन से पेमेंट आएगा, उसके लिए फॉरेक्स डिपार्टमेंट का होता है जो स्विफ्ट कोड आता है। तो बोले कि नहीं, आपको तो दूसरे ब्रांच में जाना पड़ेगा। मुझे ऐसा बोलते हैं आपके साथ भी होगा, इससे सावधान रहना, आपको दूसरे बैंक में ब्रांच में जाइए, बड़े ब्रांच में जाइए, वहाँ से आपको जानकारी मिलेगा, ये मिलेगा। अगर एम्प्लॉय आपको ऐसा बोलता है तो आप जो है डायरेक्ट उस बैंक के ब्रांच मैनेजर से मिलिए, ठीक है ना, क्योंकि वो लोग को जो है तो उतना पता नहीं रहता है, ब्रांच मैनेजर को 100% पता रहता है। ब्रांच मैनेजर के पास जाइए और बोलिए मुझे आपके ब्रांच का जो है मुझे पैसा मेरे इस अकाउंट में आएगा तो मुझे स्विफ्ट कोड दीजिए, तो वो स्विफ्ट कोड आपको दे देगा। अगर वहाँ से आपको सहायता नहीं मिलती है तो आपको स्विफ्ट कोड मिल जाएगा ईजिली। हर बैंक का अपना स्विफ्ट कोड होता है, तो नियरेस्ट उनका जो ब्रांच में अटैच रहेगा उनका स्विफ्ट कोड दोगे तो ज़्यादा आसान रहेगा। और वैसे दूसरा का भी स्विफ्ट कोड दोगे थोड़ा दूर का तो भी हो सकता है, लेकिन वो थोड़ा आने में आपको टाइम लगेगा। तो बेस्ट ये है कि बैंक में जाकर स्विफ्ट कोड पता कर लेना। तो वही वैसे ही मैंने किया, मैंने जाकर पता होता किया, लेकिन 5 दिन हो गए मेरे अकाउंट में नहीं आया, तो मुझे लगा यार पता नहीं क्या हो गया, क्यों क्यों नहीं आया। तो फिर मैं बैंक में गया, बैंक वाले से पूछा कि मेरा पैसा क्यों नहीं आया, तो बैंक वाले ने बोला कि हमारे पास जो है, हमारे पास फॉरेक्स ट्रांजेक्शन होता है उसका डिटेल नहीं होता है कि आपका कब आएगा नहीं आएगा। इसके बाद आपको जो है, तो मैंने बोला मुझे तो 5 दिन के अंदर आना था, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं आए तो मैं करूँ क्या। तो फिर वो लोगों ने बोला कि आपका जो है जो स्विफ्ट कोड जो है हमारे इस बैंक ब्रांच का तो स्विफ्ट कोड नहीं है, हमने अपने हेड ऑफिस का जो यहाँ इस जोनल का जो हेड ऑफिस है जो है उसका स्विफ्ट कोड हमने दिया था, तो उसका स्विफ्ट कोड जो है वहाँ पे जाइए, वहाँ पे जाकर आपको डिटेल में जानकारी मिलेगा। तो मैंने वही बात सुन के फिर मैं अगले दिन मैं वहाँ पर गया, वहाँ पे जाके मैंने बोला कि सर देखिए मैं वहाँ पे गया था, मुझे ऐसा ऐसा बोला गया, तो मेरा ये है। तो वो लोगों ने फिर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के आदमी से मिला, उन्होंने चेक किया, उन्होंने बोला कि आपका पैसा आ गया है और जो है आज शाम तक आपके अकाउंट में जो है क्रेडिट आपका हो जाएगा। तो मैंने वो सोचा कि पता नहीं सही बोल रहा है कि झूठ झूठ बोल रहा है, क्या बोल रहा है नहीं बोल रहा है। तो फिर खैर गया, उसने बता दिया तो आ गया। और जैसे ही मैं शाम को आया तो शाम को जो है 7-8 बजे के आसपास जो है मेरे फ़ोन में जो SMS आया, SMS का स्क्रीनशॉट मैं आपको दे दूंगा और हो सकता है कि मैं प्राइस को मैं थोड़ा हाइड कर दूं, क्योंकि ऐसे प्राइस दिखाना या कितना इनकम शो करना है ये youtube गाइडलाइंस के खिलाफ है। तो आगे का डिजिट मैं दिखा दूंगा और पीछे पीछे जो है मैं थोड़ा हाइड कर दूंगा, इससे आप समझ जाना कि कितनी इनकम आई है। तो मिनिमम जो है $100 चाहिए इसका मिनिमम इनकम पाने के लिए। तो मिनिमम जो है मेरा जो है $100 से जो है ज़्यादा ही मेरा इनकम हुआ था। तो दोस्तों ये जो था मैंने अपनी youtube की जर्नी मैंने आपको बताई शुरू से लेके लास्ट तक, तो कैसे कैसे किया जाता है। अगर आप भी youtube channel खोल रहे हैं या फिर youtube channel आपने स्टार्ट किया या फिर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपको ज़रूर इस बारे में आपको मैं रिप्लाई करूँगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ।